हाँ जी प्यारे बच्चों, आज हम स्टार्ट करेंगे हमारी Class 9th का जो मैथ का पेपर हुआ है, ठीक है, उसके बारे में हम बात करेंगे। और इसके मेनली हम इस पार्ट के अंदर अपनी MCQ क्वेश्चंस के बारे में ही हम जानने की कोशिश करेंगे, ठीक है। हमारे पास मेनली जो आपके पार्ट के अंदर 40 क्वेश्चन दिए गए MCQ के, उसके बारे में हम बात करेंगे। और अगले पार्ट के अंदर आपको थोड़ी ही देर में डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक मिल जाएगा, ठीक है, जिसके अंदर हम बाकी इसके जो बड़े क्वेश्चन हैं उनको हम सॉल्व करेंगे, क्लियर। और उससे पहले कि अगर आपने अभी तक मेरा YouTube channel VijayJakhal BansalMath को नहीं सब्सक्राइब किया तो उसे जरूर सब्सक्राइब करें। और इसमें काफ़ी क्वेश्चंस आपका पेपर जो काफ़ी था, काफ़ी इजी पेपर था, ठीक है, लेकिन कुछ क्वेश्चंस फिर भी आउट ऑफ हम कह सकते हैं मीन्स मिस्टेक थी जिनके अंदर, उनके बारे में मैं आपको बताता चला जाऊंगा। पहला क्वेश्चन, इन दोनों की मल्टीप्लाई करके आपको वैल्यू निकालने के लिए कहा गया, तो मल्टीप्लाई कर देंगे। तीन को दो से गुना कर दिया छः, तीन को रूट टू से किया तीन वर्गमूल दो, फिर वर्गमूल तीन को किया दो वर्गमूल तीन प्लस वर्गमूल तीन को वर्गमूल दो से किया वर्गमूल छः, ये आपके क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सी परिमेय संख्या नहीं है? जीरो आपकी परिमेय संख्या है, वर्गमूल चार आपकी परिमेय संख्या है, तो ये दोनों आंसर नहीं बनेंगे, it means आपका आंसर ए बन जाएगा। जनरल जो आपको अभी तक नॉलेज है। <clears throat> जो डी है वो भी इसका आंसर बनता है, क्योंकि ये भी परिमेय संख्या मीन्स रैशनल नंबर नहीं है आपका, ठीक है। जो रूट माइनस सिक्सटीन है ये कॉम्प्लेक्स नंबर होता है, ठीक है। कॉम्प्लेक्स नंबर के अंदर आपके पास पार्ट्स रियल और इमेजिनरी दो पार्ट्स के अंदर डिवाइड किया जाता है। हमारे पास रियल पार्ट के अंदर हम रैशनल और इरेशनल के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। तो इसकी जो वैल्यू आती है वो एक इमेजिनरी पार्ट्स के अंदर वैल्यू बनेगी, इसकी फोर आइटा वैल्यू बनती है, जिसके बारे में आप इलेवंथ क्लास के अंदर पढ़ेंगे, ठीक है। अगर आप ये आंसर भी कर देते हैं तो वो भी ठीक है, नहीं आपके लेवल के अकॉर्डिंग सिर्फ जो इसका आंसर है वो आंसर ए बनता है आपके पास। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन, ये आपको देखने में क्वेश्चन लग रहा है कि ये इसका तो आंसर पॉसिबल ही नहीं है, ऐसा कोई वैल्यू नहीं होती कि सोलह चौके चौंसठ, चौंसठ तीन सतासठ, सिक्सटी सेवन बाय फोर बनना चाहिए, लेकिन एक्चुअल में ये क्या है तो उसके अकॉर्डिंग ये आंसर रॉन्ग है आपका, ठीक है। आपको इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग मार्क्स, ग्रेस मार्क्स भी मिल सकते हैं सभी के अंदर <clears throat> नहीं अदरवाइज ये क्या है, सिक्सटीन की पावर थ्री बाय फोर है, सिक्सटीन टू की पावर फोर होता है इंटू थ्री बाय फोर हो जाएगा, फोर से फोर कैंसिल, टू की power three is equal to eight. Actual में ये, ये स्टेटमेंट है इसकी, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास इसका रेशनलाइजेशन मीन्स हर का परिमेयकरण करने के लिए कहा गया, ठीक है। आप इसको ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे root five minus root two से, ठीक है, तो आपके पास क्या बनेगा, वन से मल्टीप्लाई करके तो root five minus root two ही आ जाएगा, ठीक है, बटा में a plus b a minus b, तो ए स्क्वायर मतलब five, b square minus root two का स्क्वायर, वर्गमूल दो का स्क्वायर दो हो जाएगा, पांच माइनस तीन, ये आपके क्वेश्चंस का आंसर बनेगा, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे टी स्क्वायर माइनस चार, ये पूछा गया कैसी बहुपद है, पॉलिनोमियल कैसी है ये, इसके अंदर दो टर्म है तो ये द्विपदी मतलब बाइनोमियल है आपके पास, ठीक है।
एंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हमारे पास, पाँच एक्स की घात तीन माई प्लस चार एक्स की घात दो प्लस सात एक्स की घात पूछी गई है। सबसे बड़ी घात एक्स की तीन है तो इसलिए इसका आंसर क्या बन जाएगा? थ्री आपके पास। ये इसकी डिग्री होगी मतलब आपके पास। निन्यानवे की घात तीन आपके पास आपका फॉर्मूला भी अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आप डायरेक्ट कैलकुलेशन भी करना चाहेंगे क्योंकि वन मार्क्स का क्वेश्चन है। इसमें आपके पास फार्मूला हंड्रेड माइनस वन की पावर थ्री लगाकर कैलकुलेशन करना ज़रूरी है, सीधी मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं चाहे आपका ये आंसर बन जाएगा। ठीक है? एंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। चौंसठ एम की घात तीन माइनस तीन सौ तरतालीस एन की घात तीन। चौंसठ आपके पास चार एम की घात तीन होता है और तीन सौ तरतालीस सात एन की घात तीन होता है। तो इसका फॉर्मूला हम यूज़ करेंगे A cube minus B cube, A minus B, ठीक है, उसके बाद ए स्क्वायर मतलब चार का स्क्वायर सोलह M square plus B square उनचास एन स्क्वायर प्लस दोनों की गुना सात चौके अट्ठाईस एम एन आपके पास। ये आपके क्वेश्चन का आंसर बनेगा। अगला क्वेश्चन, x माइनस एक पी एक्स का एक गुणनखंड है, मीन्स इसका एक फैक्टर है, तो x माइनस वन है आपके पास, आप इसको zero x is equal to one इसके अंदर रखेंगे तो वो ये वैल्यू आपकी ज़ीरो बनेगी। ठीक है, आप इसके अंदर रखने पर देखते हैं तो k minus root two plus one is equal to zero, तो k कितना बन गया? Root two minus one, root two minus one कौन सा ऑप्शन आपका? ऑप्शन सी, ये आपके क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे, x प्लस चार इंटू एक्स प्लस दस की गुणनफल पूछा गया है। Formula apply x plus A into x plus B वाला अप्लाई फार्मूला अप्लाई हो जाता है यहाँ पर। ठीक है, ये आप डायरेक्ट गुना करके भी लिख देंगे तब भी चलेगा। X की घात दो प्लस चौदह एक्स प्लस चालीस, ठीक है, ये आपके पास आपके क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट, x प्लस वाई बराबर सात का आलेख एक्स अक्ष पर किस बिंदु पर काटता है? X प्लस वाई बराबर intersect the x axis, x axis पर जो भी काटता है उसमें y की वैल्यू क्या हो जाती है? ज़ीरो हो जाती है। ठीक है, तो y ज़ीरो तो x कितना हो जाएगा? सेवन, तो पॉइंट क्या बनेगा आपका? सेवन ज़ीरो। ठीक है, ये पॉइंट बनेगा। नेक्स्ट आपके पास x बराबर दो का आलेख मतलब ग्राफ पूछा गया क्या होगा? X बराबर दो वैल्यू ये बनेगी, इसकी जो लाइन बनेगी आपके पास वो इस प्रकार से हो जाएगी। ये क्या होगी? Y अक्ष के बिल्कुल समानांतर, ठीक है, parallel to the y axis, ये आंसर बन जाएगा। माइनस एक चार आपके पास, ठीक है, इसमें देखिए आपके पास क्या चीज है, x माइनस का x माइनस ये वाला लाइन होगी, y प्लस ये वाली लाइन होगी, तो ये माइनस प्लस ये वहाँ पहुँच गया, तो ये कौन सा चतुर्थांश है? द्वितीय, ठीक है, आपका ये आंसर हो जाएगा second. Zero x zero, x zero इस पूरी लाइन पर होता है, ठीक है, y की वैल्यू दी गई है, तो ये कौन सी एक्सिस होगी? ये आपका y एक्स अक्ष पर होगा, मीन्स y एक्सिस के ऊपर स्थित होगा ये बिंदु, ठीक है, इसका आंसर ये बन जाएगा आपके पास।
एंड नेक्स्ट देखेंगे आपके पास क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, बड़ा ही इजी पेपर है आपके पास, ठीक है। छह और माइनस चार के अंदर भुज और कोटि पूछी गई, अब्सिसा और कोऑर्डिनेट। जो पहला पॉइंट होता है वो अब्सिसा होता है, ठीक है, ये छह हो जाएगा, कोऑर्डिनेट चार माइनस चार हो गया, भुज मतलब छह, कोटि मतलब माइनस चार आपके पास। उस बिंदु का नाम बताएँ जहाँ से दो रेखाएँ प्रतिच्छेद होती हैं। Write the name of the point where these two lines intersect. General आपको लगेगा कि दो लाइन इंटरसेक्टिंग की बात कर रहे हैं तो हमारा इंटरसेक्टिंग पॉइंट मतलब प्रतिच्छेद बिंदु बनेगा, नहीं, यहाँ पर जो बात की जा रही है वो आपके ओरिजिन की, these two line intersect, ठीक है, ये चीज आपके पास मीन्स इन दो एक्सिस की बात की जा रही है और इसका वर्डिंग के अकॉर्डिंग जो आंसर एक्चुअल बनता है वो ओरिजिन इंग्लिश में, हिंदी में हम क्या लेते हैं मूल बिंदु, ठीक है। लेकिन अगर आप इसको प्रतिच्छेद बिंदु या इंटरसेक्टिंग पॉइंट भी लिखाते हैं, ठीक है, इंटरसेक्टिंग पॉइंट या हिंदी में हम इसे कहें प्रतिच्छेद बिंदु, ठीक है, तो ये आपके टीचर्स पर डिपेंड करता है, उसके भी आपको शायद मार्क्स मिल सकते हैं, ठीक है। लेकिन राइट आंसर इसका ओरिजिन और मूल बिंदु बनता है आपका। आपके आपके दे रहे हैं एम एक समकोण त्रिभुज है एबीसी, जिसमें कर्ण एसी है आपके पास, ये बी बिंदु हो गया, यहाँ से एक परपेंडिकुलर गिराया गया है, ठीक है, ये बी एम की वैल्यू क्या होगी, ये एसी के हाफ के इक्वल होगी आपके पास, ठीक है, ये आप चीज आपके पास। एम ए पॉइंट है, mid point of hypotenuse A C of right angle triangle ABC, then the V M आपके पास हाफ ए सी के इक्वल होगा। नेक्स्ट ए बी सी एक समकोण त्रिभुज है, ए को नब्बे डिग्री के है, दो बाकी दोनों मीन्स एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ए नाइन्टी डिग्री का हो गया, ठीक है, और ये दोनों ए बी और ए सी ये दोनों आपस में इक्वल है, इक्वल है तो ये एंगल भी आपस में इक्वल हो जाएँगे, ये नब्बे का हो गया तो ये कौन कितने कितने के हो जाएँगे, पैंतालीस पैंतालीस डिग्री के, ठीक है। समबाहु त्रिभुज की भुजाओं के मध्य बिंदुओं को मिलाने से निर्मित त्रिभुज, the triangle formed by the joining the mid points of sides of an isosceles triangle, तो कौन सी बनेगी इसके अंदर, समद्विबाहु त्रिभुज ही बनेगी वो, इंग्लिश में हम कहें तो आइसोस्केल्स ट्रायंगल ही होगी वो, ठीक है, उनके मिड पॉइंट्स को मिलाने से बनाएँगे जो। एंगल आपके पास तीन चार पाँच छह की रेशियो में चतुर्भुज के चारों कोण पूछे गए हैं, ये आपका आंसर हो जाएगा। आपने इसको तीन एक्स, चार एक्स, पाँच एक्स और छह एक्स मानकर आप वैल्यू को सॉल्व करना चाहें तो कर सकते हैं। तीन सौ साठ बनता है हमारे पास, ठीक है, छः और पाँच ग्यारह, ग्यारह चार पंद्रह, पंद्रह और तीन अठारह, अठारह एक्स तीन सौ साठ बन गया, तो एक्स की वैल्यू आपके पास क्या होगी, तीन सौ साठ बटा में अठारह, बीस डिग्री, बीस तीन साठ, बीस चौके अस्सी, बीस पंजे सौ, बीस छः के एक सौ बीस, तो आपका पहला आंसर बन जाता है।
अगले आपके पास आकृति में केंद्र ओ वाले तीन बिंदु दिए गए हैं आपको। ये कौन साठ का, ये तीस का, तो ये पूरा कोण कितने का हो गया, नब्बे डिग्री का हो गया। तो आपके पास उसके शेष इस पार्ट के अंदर बना हुआ एंगल आपके सेंटर पर बने एंगल के हाफ के इक्वल होता है। तो ये 90 का हो गया, तो ये एंगल कितने का हो जाएगा, 45 डिग्री का। ये आंसर बन जाएगा इसका। नेक्स्ट, तीन कितने असरेख बिंदुओं में से केवल एक ही वृत्त खींचा जा सकता है, ठीक है, केवल एक वृत्त तीन असरेख बिंदुओं से आपके पास ही हो जाएगा। और इंग्लिश मीडियम में अगर हम इसको पढ़ें तो आपके क्या बन जाएगा, one and only one circle can pass through the how much non collinear points is three. Set square के युग में एक त्रिभुज के कितने कोण होते हैं? सेट स्क्वायर आपने देखा होगा ज्योमेट्री के अंदर दो त्रिभुजें सी बनी हुई मिलती हैं आपको, उनके कोण के बारे में बात कर रहे हैं। उसमें दो तरह के होते हैं आपके पास। देखो ये वाला कोण तो एक सौ अस्सी बनी नहीं, एक सौ अस्सी बनी नहीं रहा, ये आंसर तो वैसे ही रॉन्ग हो गया आपके पास, ठीक है ना। एक होता है जिसके ऊपर नब्बे, पैंतालीस और पैंतालीस का कोण बना होता है, और दूसरा होता है जिसके ऊपर तीस, साठ और नब्बे का कोण बना होता है। तो इसलिए इसका आंसर क्या बन जाएगा, बी बन जाएगा। अगर ये कोण भी ना दिया गया होता तो फिर आपका नन ऑफ these answer होता। नेक्स्ट, किसी रेखाखंड ए बी का लंब समतल खींचने के लिए हम चाप लगाने के लिए कितना प्रकार खोलते हैं? To draw the perpendicular bisector line segment A B we open the compass how much, means एक लाइन आपके पास, आपको इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करना है, तो कितनी प्रकार खोलते, खोलते हैं आप? मोर देन हाफ, आधे से अधिक, ठीक है। किसी त्रिभुज की रचना के लिए कम से कम कितने भाग होने चाहिए? जैसे अगर हमें मान लीजिए एक समबाहु त्रिभुज का ही इक्विलेटरल ट्रायंगल, उसमें एक से ही काम चल जाता है। आपकी आइसोस्केल्स ट्रायंगल की बात करें हम, ठीक है, उसमें दो से ही काम चल जाता है। हम राइट एंगल ट्रायंगल की बात करें, ठीक है, तो उसमें आपके पास दो साइड से काम, दो चीजों से काम चल जाता है गिवन में। तीसरी जो 90 डिग्री का एंगल है वो ऑटोमेटिक गिवन होता है। लेकिन यहाँ जनरल एक ट्रायंगल की बात की गई है तो कम से कम तीन पार्ट आपके इसके अंदर होने चाहिए। अगला, एक त्रिभुज की दो भुजाएं दी गई हैं, आठ और ग्यारह, परिमाप दिया गया बत्तीस, उसका अर्ध परिमाप पूछा गया है, मीन्स पेरीमीटर दिया गया, सेमी पेरीमीटर पूछा गया, तो पेरीमीटर का हाफ कर दें, थर्टी टू का हाफ कर देंगे, सिक्सटीन आपके पास आपके क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा। एंड नेक्स्ट आपके पास एक त्रिभुजाकार भूखंड की भुजाओं का अनुपात दिया गया, उसका परिमाप दिया गया, भूखंड का क्षेत्रफल पूछा गया है, ठीक है, मीन्स आपको एरिया ऑफ ट्रायंगल पूछा गया, प्लॉट पूछा गया, उनकी साइड्स की रेशियो थ्री फाइव सेवन है, तो आपने सबसे पहले तो तीन एक्स, पांच एक्स और सात एक्स इसकी साइड की रेशियो मान ली तीन सौ, तो सात और तीन दस पंद्रह, तो एक्स की वैल्यू ट्वेंटी होगी, तो साइड क्या बन गई आपकी सिक्सटी, हंड्रेड, एक सौ चालीस। तो एस निकालना होगा तीन सौ बटा में दो, एक सौ पचास। एरिया निकालने के लिए फार्मूला एस ठीक है, एस माइनस ए मतलब एस माइनस साठ करेंगे नब्बे, एस माइनस बी पचास, एस माइनस सी एक सौ चालीस घटाकर दस, एक दो तीन चार जीरो की तो दो जीरो आ जाएंगी, दो जीरो तो आपके पास सभी में दे रहा है ये, ठीक है। पंद्रह पांच गुना तीन होता है, नौ तीन गुना तीन होता है, ठीक है, पांच का पांच, दो पांच है, एक तीन तीन है, तो एक पांच और एक तीन पांच बाहर आ जाएगा, पांच तीन पंद्रह और एक तीन अंदर रह जाएगा, तो पंद्रह सौ वर्गमूल तीन आपके पास आपके क्वेश्चंस का आंसर बन जाएगा। त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा जब उसका आधार और ऊंचाई दिया गया हो, ठीक है, तो फार्मूला क्या होता है, एक बटा दो आधार गुना में ऊंचाई, मतलब एक बटा दो बेस इंटू हाइट आपके पास। यदि घन का प्रत्येक किनारा है तो उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल surface area six A square, इसके अंदर आपको ऑटोमेटिक आपको जो पूछा गया होता है वो संपूर्ण के बारे में ही पूछा गया होता है, इसमें आपको चार ए स्क्वायर नहीं लिखेंगे आप, ठीक है, आप लिख भी देते हैं तो वो आपका आपके टीचर्स डिपेंड भी करता है कि वो आपको इसके मार्क्स दे भी सकते हैं और नहीं भी, ठीक है। लेकिन जनरल जब अकेले सरफेस एरिया की बात की जाती है, ये हमेशा आपको आपके टीचर ने समझाया होगा, तो उसके अंदर हमेशा ऑटोमेटिक एक जो शब्द है अपने आप में साइलेंट होता है, वो टोटल की बात की जाती है आपको, ठीक है। वो कभी भी कर्व्ड या हम कहें आपके पास पार्श्व के बारे में बात नहीं की गई होती, ठीक है ना, वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल की बात नहीं की गई होती। और दूसरा आपके पास एक गोले का आयतन दिया गया, उस गोले का पृष्ठीय व्यास पूछा गया आपसे। यहां पर अगर आप देखेंगे चार बटा तीन गोले का आयतन का फार्मूला होता है पाई आर क्यूब पांच सौ चौबीस, तो आर क्यूब यहां से पांच सौ चौबीस गुना में तीन बटा चार, पाई का मान अगर हम बाईस बटा सात, सात बटा बाईस रखते हैं, चार से इसको काट दिया तो एक सौ इकतीस आ गया। एक सौ इकतीस को अगर हम सात के इक्कीस से गुना करते हैं तो आपके पास बनता है सताईस सौ इक्यावन बटा में बाईस, और इसको अगर आप भाग करेंगे तो एक सौ पच्चीस दशमलव जीरो चार पांच के करीब बन रहा होगा आपका, ठीक है। और आपके पास ही क्योंकि आर क्यूब है तो ये पांच डेसिमल का क्यूब बनेगा कुछ, ठीक है। तो इसकी जो रेडियस व्यास तो इसका दस बनेगा, पांच का डबल लगभग दस के आसपास बनेगा, तो यहाँ आपको व्यास की जगह डायमीटर की जगह रेडियस होना चाहिए था, तब आपका आंसर ये पांच बन जाता। या फिर आपके पास ये दिए गए आंकड़ों के अंदर ही पांच सौ चौबीस जो लिखा गया इसके अंदर गलती है, ठीक है, यहाँ कुछ और होना चाहिए था, उसके अकॉर्डिंग फिर आपका आंसर ये सही बनता आपका, ठीक है। नेक्स्ट, शंकु की ऊंचाई दी गई है, मीन्स हाइट दी गई है कौन की, उसका आयतन मतलब वॉल्यूम दिया गया, उसकी त्रिज्या पूछी गई है, ठीक है। तो फॉर्मूला आपके पास क्या होता है, एक बटा तीन पाई, ठीक है, हम क्योंकि पंद्रह सौ सत्तर है, आपके तीन दशमलव तीन दशमलव के मल्टीप्लाई में डायरेक्ट बन जाएगा, बेनिफिट हो जाएगा, तो वही हम रख लेते हैं। आर स्क्वायर एच आपके पास पंद्रह हो गया, ठीक है, गुना में पंद्रह सौ सत्तर, तीन से कट के पांच हो गया, तीन सौ चौदह को पांच से गुना करेंगे पांच, पंद्रह सौ सत्तर बन जाएगा।
बटा में चला गया और गुना में सौ, पंद्रह सत्तर पंद्रह सौ सत्तर कट गया, सौ दस का वर्ग होता है तो त्रिज्या आपकी यहाँ पर क्या बन जाएगी? दस सेंटीमीटर। ये आपके क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा, ठीक है? अगर आपने बाईस बटा सात रखी होगी तो उसी के अप्रोक्सीमेशन कुछ और आंसर आ गया होगा आपका, वो भी ठीक होगा आंसर, ठीक है? क्योंकि इस क्वेश्चन के अंदर आपको ऑप्शन तो दिए नहीं गए हैं, तो आपने जिस भी हिसाब से कैलकुलेशन की है वो आपका ठीक माना जाएगा। अगला, बेलन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल, टोटल सरफेस एरिया आपका सिलेंडर का, तो फार्मूला क्या होता है इसका? Two pi R H plus R आपके पास। नेक्स्ट आपके पास एक लंबवृत्तीय शंकु के आधार की त्रिज्या दी गई है, उसका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल पूछा गया, शंकु की ऊंचाई पूछी गई आपसे, ऊंचाई मतलब एच, तो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल मीन्स आपके कर्व सरफेस एरिया से आपके पास जो आएगी वो एल आएगी। यहाँ आपसे एच पूछ रहे हैं, एच क्या होती है? L square minus R square. L हमेशा आर और एच से बड़ी होती है आपके पास। तो यहाँ देखिए आपके पास जो 11.3 है वो आपके पास मीन जो आर की वैल्यू, हम सबसे पहले तो एल निकालते हैं, पाई आर एल आपके पास 355, पाई की वैल्यू इन्होंने स्पेशल मेंशन कर रखी है आपको, तो एल निकालें 355 बटा में पाई, पाई कितना होगा 355 बटा में 113 बटा में आर भी लगाएंगे, आर कितना ग्यारह दशमलव तीन, तो इसका दशमलव हटा दिया तो ऊपर 10 आ गया, ये कट गया, ये कट गया, तो एल कितना आ गया आपके पास 10। एक शंकु के अंदर, एक कोन के अंदर, ठीक है, आपकी रेडियस दे रहा है 11.3 और स्लांट हाइट 10, पॉसिबल ही नहीं है, संभव ही नहीं है। ये चीज जो आपके पास दिया गया आंसर है ये संभव ही नहीं है। इस चीज के आप सभी को ग्रेस मार्क्स मिलने चाहिए, ठीक है ना, क्योंकि ऐसा एल संभव ही नहीं है, ठीक है। आप 10 भी टिक कर देंगे तो ठीक है, वो ठीक है, आपने टिक कर दिया गया, लेकिन एल आया है यहाँ से, आपको पूछा ऊंचाई गई है, हाइट गई है, और एच निकालने के लिए फार्मूला एल स्क्वायर मतलब 10 का स्क्वायर माइनस ग्यारह पॉइंट तीन का स्क्वायर, ये तो माइनस में आ गया, और माइनस के अंदर तो वर्गमूल हमें करना ही नहीं आता, वो वर्गमूल तो एक कॉम्प्लेक्स है, एक इमेजिनरी नंबर बनता है आपका, जैसे मैंने पहले बात की थी, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन का आप सभी को ग्रेस मार्क्स मिलना चाहिए, ठीक है। और एच तो इसकी निकल ही नहीं सकती, वो माइनस में आएगी, और एल की जो निकले वो 10 है, वो भी गलत है, क्योंकि एल कभी भी एच और आर से छोटी नहीं हो सकती है, इससे छोटी नहीं हो सकती कभी भी, ठीक है। और बाकी अगर आपने 10 लगाकर अभी आए हैं, ठीक है, तो आपको ठीक भी अगर आपको टीचर ठीक करके ठीक कर देता है तब भी जिनके गलत होंगे उनको ग्रेस मार्क्स में दे सकता है। वर्ग चिन्ह क्लास मार्क्स, ठीक है, तो इन दोनों का हमने जोड़कर हाफ कर देने, आपके पास 145 आपका बन जाएगा, ठीक है। अगर आपसे क्लास साइज पूछा गया था तो वो आपका 10 हो जाता, इन दोनों का अंतर। आगे आपसे बहुलक पूछा गया, मीन्स मोड पूछा गया आपसे, तो सबसे ज्यादा आने वाला अंक कौन सा है इसके अंदर, आप देखिए 9 सबसे ज्यादा बार आया, 1 2 3 4 और 5 बार, तो इसका बहुलक मोड क्या बन जाएगा, 9 बन जाएगा।
एंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। एक टीम ने फुटबॉल के दस मैचों में निम्नलिखित गोल किए। गोलों का माध्यक मतलब मीडियम ज्ञात करना है आपको। दस है तो पहले चार और छोड़ सकते हैं हम, सबसे छोटे क्रम में। सबसे पहले असेंडिंग एंड डिसेंडिंग ऑर्डर बढ़ते क्रम में लिख लिया। पहले नंबर पर एक आएगा, फिर दूसरे नंबर पर दो आएगा, फिर तीन आए, दो आएगा, तीसरे नंबर पर, चौथे नंबर पर तीन, पाँचवें नंबर पर तीन, छठे नंबर पर तीन। हमें तो पाँचवें और छठे नंबर का मतलब है तो पाँचवें और छठे नंबर का जोड़कर आधा करना होता है। ये आपके क्वेश्चन का आंसर हो गया तीन, ठीक है? ये आपका माध्यक हो गया। अगला क्वेश्चन, एक पासे को 200 500 बार फेंकने पर दो आने की जो प्रायिकता है वो 200 बार है, तो दो आने की प्रायिकता ज्ञात करनी है आपको। 500 times rolling the frequency coming to is 200, what is the probability of throwing two? तो आपके पास 200, दो दो सौ बार आ सकता है, टोटल 500 बार फेंका गया, तो इसका आंसर क्या बन जाएगा? दो बटा में पांच। ये इसकी प्रायिकता मतलब प्रोबेबिलिटी बन गई, ठीक है। और इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किसी असंभव घटना की प्रायिकता हमेशा क्या होती है, ठीक है, means probability of an impossible event zero आपके पास। अगला, एक क्रिकेट मैच में एक बल्लेबाज पचास गेंदों में पंद्रह बार चौके मारता है, चौका न मारने की प्रायिकता, hits boundary fifteen out of fifty balls, probability that not hit, not hit कितनी बाउंड्री पर हिट नहीं किया उसने, थर्टी फाइव पर, और टोटल कितनी पचास बॉल खेली, पांच से कट के सात, पांच से कट के दस, सात बटा दस, ये आपके क्वेश्चंस का आंसर बन जाएगा। क्लियर, ठीक है। और ये हमारे चालीस के चालीस क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। अगर आप Best of Luck आप सभी को, आप सभी के सभी पास हो टेंथ नाइन्थ क्लास में, ठीक है। और टेंथ क्लास की अगर आप एडवांस में तैयारी करना शुरू करना चाहते हैं, ठीक है, तो मेरे यूट्यूब चैनल पर चले जाएंगे, वहां आपको प्लेलिस्ट के अंदर सबसे पहले ही जो प्लेलिस्ट है सेक्शन वन डिवाइड है, क्लास टेंथ का सेक्शन डिवाइड है, वो हिंदी मीडियम का है। अगर आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स हैं तो उसी में लास्ट में आपको सेक्शन इंग्लिश मीडियम का मिल जाएगा। और मैंने यहाँ पर हर चैप्टर्स को, हर चैप्टर की एनसीईआरटी की बुक के अंदर सभी एक्सरसाइज के क्वेश्चंस को सॉल्व किया हुआ है, ठीक है। तो आप आसानी से वहां पर मतलब कि एक्सरसाइज अपनी रिवीजन स्टार्ट कर सकते हैं, अभी से एडवांस अपनी तैयारी शुरू कर सकते हैं, जैसे ही आपके टेंथ नाइन्थ क्लास के एग्जाम खत्म होते हैं। Clear, okay, thank you friends, thank you students. अगर आपने अभी तक मेरे YouTube channel VijayJakhal BansalMath को नहीं सब्सक्राइब किया है तो प्लीज इसे जरूर सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों मित्रों से जरूर शेयर करें। अन्य किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम के लिए मुझे मैसेज कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। और आपको अगर किसी क्वेश्चन के अंदर डाउट है, कोई लगता है आपको गलत आया है, तो उसके बारे में आप मुझे बता सकते हैं। और अपने मार्क्स जरूर बताएं मुझे कि चालीस में से आपके नंबर कितने आए हैं, ठीक है ना। मुझे मार्क्स जरूर बताएं अपने कि आप सभी के चालीस में से कितने नंबर बने हैं। Okay, thank you friends, thank you students.